दो दिन के बाद फसह और अखमीरी रोटी का पर्व होने वाला था। महायाजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे के उसे किस प्रकार चल से पकड़ कर मार डालें। परंतु कहते थे के पर्व के दिन नहीं कहीं ऐसा ना हो के लोगों में भलवा मचे। जब वो बैत नियाह में शमौन कोड़ी के घर भोजन करने बैठा हुआ था। तब एक स्त्री संग मरमर के पात्र में जटा मासी का बहुमूल शुद्ध इत्र लेकर आई। और पात्र तो कि ये इत्र तो तीन सो दिनार से अधिक मुल्ले में बेच कर कंगालों को बाटा जा सकता था। और वे उसको जड़कने लगे। येशु ने कहा उसे छोड़ दो उसे क्यूं सताते हो उसने तो मेरे साथ भलाई की है। कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं। तुम जब तब उनसे भलाई कर सकते हो पर मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूँगा। जो कुछ वो कर सकी उसने किया है। उसने मेरे गाड़े जाने की तैयारी में पहले से मेरी देह पर इत्र मला है। मैं तुम से सच कहता हूँ, सारे जगत में जहां कहीं सूसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम की चर्चा भी उसके स्मरण में की जाएगी। तब यहूदा इस करियोती जो बारह में से एक था महायाजगों के पास कया कि उसे उनके हाथ पकड़वा दे। वे ये सुनकर आनन्दित हुए और उसको रुपए देना स्वीकार किया और वो ये अवसर ढूंदने लगा कि उसे किसी प्रकार पकड़वा दे। अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन जिसमें वे फसह का बलिदान करते थे उसके चेलों ने उससे पूछा तु कहा चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसह खाने के तयारी करें। उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा। तुम्हें एक सजी सजाई और तयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा। वहां हमारे लिए तयारी करो। सो चेले निकल कर नगर में आये और जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसह तयार किया। जब सांज हुई तो वो बारहों के साथ आया और जब वे बैठे भोजन कर रहे थे तो यीशू ने कहा। मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम में से एक जो मेरे साथ भोजन कर रहा है मुझे पकडवाएगा। उन पर उदासी छा गई और वे एक-एक करके उससे कहने लगे। क्या, वो मैं हूँ? उसने उनसे कहा, वो बारहों में एक है, जो मेरे साथ थाली में हाथ डालता है, मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परन्तु उस मनुष्य पर हाए, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकडवाया जाता है। यदि उस मनुष्य का जन्म ही न होता, तो उसके लिए भला होता। और जब वे खा ही रहे थे, तो उसने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और उन्हें दी और कहा, लो ये मेरी देर है। फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवात किया और उन्हें दिया, और उन्स सबने उसमें से पिया, और उसने उनसे कहा, ये वाचा का मेरा वो लोहू है, जो बहुतों के लिए बहाया जाता है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, दाक का रस, उस दिन तक फिर कभी न पियूँगा, जब त परमेश्वर के राज्य में नया न पियूँँ, फिर वे भजन गाकर बाहर चैतून के पहाड पर गए, तब ईशु ने उनसे कहा, तुम सब ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, मैं रखवाले को मारूंगा, और भेड तितर बितर हो जाएंगी, परन्तु मैं अपने जी उ इशु ने उससे कहा, मैं तुझ से सच कहता हूँ, आज ही इसी रात मुर्गे के दो बार बांग देने से पहले, तू तीन बार मुझसे मुकर जाएगा, पर उसने और भी जोर दे कर कहा, यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े, तो भी तेरा इंकार कभी न करूँगा, इसी प्रकार और सबने भी कहा, फिर वे गत समने नाम एक जगह में आए, और उसने अपने चेलों से कहा, यहां बैठे रहो, जब तक मैं प्रार्थना करूँ, और वो पत्रस और याकूब और युहन्ना को अपने साथ ले गया, और बहुत ही अधीर और व्याकुल होने तुम यहां ठहरो और जाकते रहो, और वो थोड़ा आगे बढ़ा, और भूमी पर गिर कर प्रार्थना करने लगा, यदी हो सके तो यह घड़ी मुझ पर सिटल जाए, और गहा, हे अब्बा, हे पिता, तुझसे सब कुछ हो सकता है, इस कटोरे को मुझसे हटा ले, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ, वैसा नहीं, पर जो तुचाहता है, वही हो, फिर वो आया, और उन्हें सोते पाकर पत्रस से कहा, ये शमोन, तु सो रहा है, क्या तु एक घड़ी भी न जाक सका, जागते और प्रार्थना करते रहो, कि तुम परिक्षा में न पड़ो, आत्मा तो तैयार है, पर शरीर दुर्बल है, और वो फिर चला गया, और वही बात कहकर प्रार्थना की, और फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आखें नींद से भरी थी, और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें, तब तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो, और विश्राम करो, बस घड़ी आ पहुँची, देखो मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है, उठो, चले, देखो मेरा पकड़ने वाला निकठा पहुँचा। वो ये कही रहा था के यहूदा, जो बारहों में से था, अपने साथ महायाजकों और शास्त्रियों और पुर्णियों की ओर से एक बड़ी भीड, तलवारें और लाठियां लिये हुए, तुरंट आ पहुँचा। उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था के जिसको मैं चूमूँ वही है, उसे पकड़कर यतन से ले जाना। और वो आया, और तुरंट उसके पास जाकर कहा, है रब्बी, और उसको बहुत जूमा, तब उन्होंने हात बढ़ा कर उसे पकड़ लिया, उन्हें से जो बास खड़े थे, एक ने तलवार खीच कर महायाजक के दास पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया। येशू ने उनसे कहा, क्या तुम दाकु जानकर मुझे पकड़ने के लिए तलवारे और लाठिया लेकर निकले हो, मैं तो हर दिन मंदिर में तुम्हारे साथ रहे कर उपदेश दिया करता था, और तब तुमने मुझे नपकड़ा, परंतु ये इसलिए हुआ है, कि पवि अपनी नंगी देह पर चादर ओढ़े हुए उसके पीछे हो लिया, लोगों ने उसे पकड़ा, पर वो चादर छोड़कर नंगा भाग गया, तब वे येशू को महायाजक के पास ले गए, और सब महायाजक और पुर्निये और शास्त्री उसके यहां इकठे हुए, पत्रस भी दूर ही दूर से उसके पीछे पीछे महायाजक के आंगन के भीतर तक गया, और प्यादों के साथ बैठ कर आग तापने लगा, महायाजक और सारी महासभा येशू के मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे, पर ना मिली, क्योंकि बहुत तेरे उ पर उनकी गवाही एक सी ना थी, तब कितनों ने उठकर उस पर ये जूठी गवाही दी, हमने इसे ये कहते सुना है कि मैं इस हाथ के बनाए हुए मंदिर को ढ़ा दूँगा, और तीन दिन में दूसरा बनाऊंगा, जो हाथ से ना बना हो, इस पर भी उनकी गवाही एक सी निकली, तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर ये शू से पूछा, महायाजक ने उससे फिर पूछा, तू कोई उत्तर नहीं देता, ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं? परंतु वो मौन साधे रहा और कुछ उत्तर ना दिया, महायाजक ने उससे फिर पूछा, क्या तू उस परमधन्य का पुत्र मसी है? यीशू ने कहा, हाँ मैं हूँ और तुम मनुष्य के पुत्र को सर्व शक्तिमान की दहिनी और बैठी और आकाश के बादलों के साथ आते देखोगे। तब महायाजक ने अपने वस्त्र भारतर कहा, अब हमें गवहाओं का और क्या प्रियोजन? तुमने ये निन्दा सुनी? तुम्हारी क्या राय है? उन सब ने कहा, वो वक्र के योगे हैं! तब तो कोई उस पर थूकने और कोई उसका मूह धापने और उसे घूसे मारने और उ जब पत्रस नीचे आंगन में था, तो महायाजक की लौंडियों में से एक वहाँ आई! और पत्रस को आगतापते देख कर उस पर टक्टकी लगा कर देखा और कहने लगी, तू भी तो उस नासरी यीशु के साथ था! वो मुकर गया और कहा, मैं नहीं जानता और नहीं समझ ताके तू क्या कह रही है? फिर वो बाहर डेवरी पर गया और मुर्ग ने बांग दी, वो लौंडी उसे देख कर उनसे जो पास खड़े थे, फिर कहने लगी, ये उनमें से एक है! परंतु वो फिर मुकर गया, और थोड़ी देर बाद उन्होंने जो पास खड़े थे, फि पत्रस को वो बात जो ये शुने उससे कही थी, स्मरण आई, कि मुर्ग के दो बार बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा, वो इस बात को सोचकर रोने लगा, जो कर दो जो है।